क्या पवन सिंह को दिखावे के चक्कर में खेसारी लाल यादव ने अपना फलता फूलता करियर बर्बाद कर दिया है? जी हाँ, कुछ इस तरह की अटकलें लगाई जा रही हैं भोजपुरी इंडस्ट्री में इन दिनों। जो लोग खेसारी के गानों के दीवाने थे, खेसारी जैसे ही गाने लेकर आते थे मार्केट में, सभी ये कहने लगते थे कि खेसारी लाल यादव लगातार गाने लेकर आ रहे हैं, जबकि पवन सिंह जिस तरह से गाने लेकर आ रहे हैं उन, उनके स्टारडम पर किसी न किसी दिन खतरा ज़रूर मंडराएगा। लेकिन यहाँ तो बाजी उल्टी हो गई है, खेसारी लाल यादव फंस चुके हैं एक बहुत ही बुरे कॉन्ट्रैक्ट में। जी हाँ, अक्सर अक्सर सिंगर ऐसी गलतियाँ कर देते हैं और पहले तो कंपनियाँ जो है वो सिंगरों की उंगलियों पर नाचती हैं, लेकिन जब कंपनियाँ सिंगरों को नचाती हैं तो क्या हाल होता है, खेसारी लाल यादव जैसा होता है कि जब एक एक्टर टॉप पे पहुंच जाए तो कंपनी बहुत ही ज़्यादा रूल रेगुलेशन उन कॉन्ट्रैक्ट में जोड़ती है जो कि पहले से रहते ही नहीं हैं। खेसारी ऐसे ही एक कॉन्ट्रैक्ट के चक्कर में पड़ चुके हैं, जिस वजह से लगातार खेसारी के कई बड़े गाने, जी हाँ, कई बड़े गाने डिलीट तक हो गए हैं यूट्यूब से, और तो और आगे भी कई होंगे, ऐसा खुलासा खुद खेसारी लाल यादव ने किया। इसका दर्द आप खेसारी के चेहरे पर देख सकते हैं जब वो लाइव आए थे। काफ़ी लंबे समय बाद खेसारी लाइव आए थे, लेकिन वो दर्द दिख रहा था उनके चेहरे पर कि उनसे कितनी बड़ी गलती हो गई है। जी हाँ, कॉन्ट्रैक्ट या यूँ कह लें अनुबंधन, आप इसे कह सकते हैं कि किसी कंपनी के साथ आपका कॉन्ट्रैक्ट हो जाता है तो पहले वो म्यूज़िक कंपनी या प्रोडक्शन हाउस जिससे भी आप कॉन्ट्रैक्ट करते हैं वो पहले आपके अकॉर्डिंग काम करता है, लेकिन ऐसा हो ही नहीं सकता कि कॉन्ट्रैक्ट कभी किसी के गले की फांस ना बने। आज खेसारी एक जाना माना नाम है, अब कंपनी यही चाह रही है कि खेसारी उनके चैनल के लिए ही सिर्फ गाएं और इस बात को खेसारी समझ चुके हैं। आगे इसका कोई न कोई तोड़ खेसारी लाल यादव ज़रूर निकालेंगे, लेकिन खेसारी के चेहरे पे जो दर्द था वो आप इसी बात से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि खेसारी बार-बार इस बात को कहते हैं अपने लाइव में, जब भी वो उनका मूड ऑफ होता है या वो बहुत दुखी होकर लाइव आते हैं, तब वो हमेशा ये कहते हैं कि उनका हाल भी इंडस्ट्री में सुशांत सिंह जैसा ना हो, उनके साथ उसी तरह से षड्यंत्र किया जा रहा है। तो क्या कहेंगे आप हमारी इस रिपोर्ट के बारे में? कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर कीजिए।